नवस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी कहा हमारे इस चैनल जीवन जीने की कला में आई आज हम सभी जानते हैं कि सबता हमें बाल कितनी बार धोने चाहिए और शेंपू की जरूरत एक्चुल में कप पड़ती है जिहां बाजार में मिलने वाला हर शेंपू आपके बालों क सभी समस्याओं से निजात पिलाने का वादा करता है इन वादों पर यकीन करके आप अपने बालों को शेंपू करना शुरू कर देते हैं कई बार रोजाना शेंपू करने लग जाते हैं लेकिन संभव है कि आप अपने बालों को जरूरत से ज़ादा बार धो रहे हों, कई लोग अपने बालों में रोजाना शेंपू करते हैं, उन्हें लगता है कि अगर वे ऐसा नहीं करेंगे तो उनके बाल महले हो जाएंगे, जी हाँ, लेकिन ऐसा नहीं है, हकीकत तो यह है कि सपता हमें 3-4 बार से ज़्यादा शेंपू करने से आपके बालों को नुकसान पहुंचता है, जी हाँ, आप कब शेंपू करना चाहते हैं, या आपकी पसंद पर निर्भर करता है यह, आपके स्कैल्प और बालों के प्रकार पर निर्भर करता है, संभव है कि आप एक प्रकार का बुल फाइबर, जी हाँ, आप जिसे जितना दोएंगे यह उतना बुरा नजर आएगा, अपने बालों को रोजाना दोने की जरूरत नहीं है, आपके बाल दोने के बीच में ही अधिक लंबे, मोटे और करली होते हैं, तेल बालों की जड़ों और स्कैल्प म करने की जरूरत नहीं होती है, कब होती है रोजाना शेंपू की जरूरत, जानकार कहते हैं कि रोजाना शेंपू की जरूरत तभी पड़ती है, जब से अधिक मातरा में तेल निकलता हो, कई जानकार यह भी मानते हैं कि रोजाना शेंपू की जरूरत केवल खुश्बू के लिए ही होती है और अगर आप रोजाना शेंपू करना ही चाहते हैं तो हलका शेंपू इस्तेमाल करें इन हलके शेंपू में अन्य शेंपू के मुकाबले कम डिटरजेंट होता है पाउडर का इस्तेमाल जिहां पाउडर और ड्राई शेंपू बालों को धोने के बीच के दोर हलंकि पूलिट से अस्थान आंतरित कुछी महिलाएं अपने बालों को कम डिव हें। कमें करते हैं कई सबस्टह में एक बार we go Fahrenheit चैनल जार करना पुसंद अच्छा होता है आफ तो ज्यादा शेंपू न करें अपने हेर्स को अगर आप डैमेज होने से बचाना चाहते हैं तो क्योंकि ये फायदे मंद होने के साथ साथ उस इस्थिती में नुकसान दायक बन जाता है तो ये आज का एपिसोड रहा आप सभी के लिए कैसा लगा ये एपिसोड आप सभी अपन को अन कर लिजे ताकि अन्य नई जानकारी जब भी हम लेकर क्या है नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले और जाते जाते आप सभी से रिक्वेश्ट है कि वीडियो को लाइक शियर एंड कमेंट्स अवश्य करें ताकि अन्य ज़रूरत मंद लोगों तक वीडियो असानी से पहुंच पाए तो मिलते हैं आप सभी से नए एपिसोड में तब तक आप सभी खुश रहें स्वस्त रहें व्यास्त रहें धन्यवाद नमस्कार दोस्तों